एक गांव में बिल्लू और गगन नाम के दो सगे भाई रहा करते थे। बिल्लू गगन से पांच साल छोटा था। बचपन में ही माँ बाप के गुजर जाने की वजह से गगन ने ही बिल्लू की परवरिश की थी। कुछ सालों पहले एक सड़क हादसे में गगन अपनी एक टांग गंवा चुका था। वह अपाहिज हो चुका था, लेकिन अपाहिज होने के बाद भी वह घर का खर्चा चलाता था, क्योंकि बिल्लू एक आलसी लकड़हारा था। आज भी दोपहर के बारह बज चुके थे, मगर बिल्लू सोकर नहीं उठा। उसे दोपहर तक सोता देखकर गगन गुस्से से बोला, अरे उठ जा छोटे भाई, और कितनी देर तक सोएगा? सूरज सर पर आ गया है, कब जागेगा तू? काम पर कब जाएगा? गगन की बात सुनकर बिल्लू अंगड़ाई लेता हुआ उठकर बोला, क्या भैया, तुम तो सुबह सुबह आराम भी नहीं करने देते। गगन बोला, दोपहर के वक्त को तो सुबह का वक्त बोलता है। मैंने तेरे लिए जो नाश्ता बनाया था वह भी ठंडा हो चुका है। अब मैं दोपहर का खाना बनाने की तैयारी कर रहा हूं, मगर तेरी नींद है जो पूरी होने का नाम ही नहीं ले रही। बिल्लू बोला, आप दोपहर का खाना बनाने की तैयारी कर रहे हैं, मुझे तो वक्त का पता ही नहीं चला। गगन खांसते हुए बोला, बिल्लू, सारे गांव में तू आलसीपन के नाम से मशहूर है। जब भी कोई मुझसे तेरी बुराई करता है तो मुझे बहुत बुरा लगता है। अगर उस सड़क हादसे ने मुझे अपाहिज नहीं बनाया होता तो मैं तुझसे कभी भी काम करने के लिए नहीं कहता। लेकिन सच तो यह है बिल्लू कि अब मुझसे हम दोनों का खर्चा बहुत मुश्किल से उठाया जाता है और कई दिन से यह खांसी भी मुझे तंग कर रही है। बिल्लू बोला, भैया सीधे सीधे ये क्यों नहीं कहते कि आप मुझसे तंग आ गए हो? गगन बोला, ऐसे बात नहीं है बिल्लू, मैं चाहता हूं तो मेहनती बन जाए ताकि तेरे लिए कोई अच्छी सी लड़की देखकर तेरी शादी कराई जा सके। अब तू जल्दी से नाश्ता कर ले। बिल्लू नाश्ता करके अपनी कुल्हाड़ी लेकर जंगल की ओर चल दिया। वो अपने घर से कुछ ही दूर चला था कि तभी गांव के सुखिया चाचा उसका मजाक उड़ाते हुए बोले, क्या बात है बिल्लू, तो फिर से इतनी जल्दी उठ गया? अरे इतने सुबह सुबह अगर काम पर जाएगा तो बीमार पड़ जाएगा भाई। बिल्लू बोला, अरे तुमको क्या सुखिया चाचा, मैं जल्दी उठूं या देरी से, मेरी मर्जी। बिल्लू की बात सुनकर सुखिया के चेहरे पर गुस्सा झलकने लगा। सुखिया बोला, क्या बोला? जब तेरी मर्जी होगी तब तू सोकर उठेगा। बेशर्म, शर्म तो तुझे आती नहीं, इतना बड़ा हट्टा कट्टा हो गया है। तेरा बड़ा भाई दूसरों की गुलामी कर अपना और तेरा पेट भरता है और तू दिन भर घोड़े की तरह सोया रहता है। सुखिया की बात सुनकर बिल्लू के चेहरे पर भी क्रोध झलकने लगा। वो तेज तेज कदमों से जंगल की ओर चला गया और एक पेड़ के पास जाकर गुस्से से अपने आप से बोला, ये गांव के लोग अपने आप को पता नहीं क्या समझते हैं। जरा से मेहनती क्या हो गए, मेरा मजाक उड़ाने में कोई कसर नहीं छोड़ते। आज मैं इतनी लकड़ियां काटूंगा कि सबके मुंह बंद हो जाएंगे। इतना कहकर बिल्लू अपनी कुल्हाड़ी से लकड़ियां काटने लगा, मगर मुश्किल से उसने थोड़ी सी लकड़ियां काटी होंगी कि उसे थकान महसूस होने लगी और वह अपने माथे का पसीना पोंछता हुआ बोला, आज थोड़ी गर्मी भी ज्यादा लग रही है और थकान भी लग रही है। एक काम करता हूँ, सो जाता हूँ। बिल्लू एक पेड़ के नीचे आराम से खर्राटे लेकर सोने लगा। तभी किसी ने उसे उठा दिया। बिल्लू अंगड़ाई लेता हुआ उठकर बोला, अरे भाई, किसने मुझे इतनी अच्छी नींद से जगा दिया? इतना अच्छा सपना देख रहा था कि मैं एक महल में बैठकर अच्छा अच्छा भोजन कर रहा हूं। यह कहकर बिल्लू इधर उधर देखने लगा। उसने देखा कि उसके सामने एक साधु खड़ा हुआ उसे क्रोध भरी नजरों से देख रहा था। साधु बोला, यहां पर मेहनत करने के बजाय तू आराम से सो रहा है। तुझे ऐसा करते हुए मैं काफी दिन से देख रहा हूं। मैं तुझे चेतावनी देने आया हूं, सुधर जा, मुसीबत तेरे सर पर खड़ी है। बिल्लू बोला, ए कैसी मुसीबत बाबा, जाओ और सोने दो। साधु बोला, मैंने अपने जीवन में तेरे जैसा आलसी लकड़हारा नहीं देखा। लकड़ियां काटने की बजाय तू सोता है। बिल्लू बोला, बाबा आज मेरी कुल्हाड़ी खराब हो गई है, इस वजह से मैं सो गया। बिल्लू ने इतना ही कहा था कि उस साधु ने अपना हाथ पीछे की ओर कर लिया।
अचानक बिल्लू ने देखा कि उसके हाथ में कुल्हाड़ी आ गई। साधु बोला, मेरे कुल्हाड़ी नई और बहुत अच्छी है, इससे लकड़ियां जल्दी से कटेंगी। बिल्लू बोला, अरे जाओ बाबा, नहीं चाहिए मुझे तुम्हारी ये कुल्हाड़ी, मैं सिर्फ अपनी कुल्हाड़ी से ही लकड़ियां काटता हूं। साधु बोला, आलसी लकड़हारे, ये क्यों नहीं कहता कि तुझे काम नहीं करना? मैं तो तुझे चेतावनी देने आया था, लेकिन आज लगता है कि तुझसे कुछ भी बात करना बेकार है। इतना कहकर साधु क्रोधित होकर वहां से चला गया और बिल्लू आराम से वहां पर दोबारा सो गया। शाम को बिल्लू कुछ लकड़ियां लेकर अपने घर की ओर आ गया। इतनी कम लकड़ियों को देखकर गगन बोला, ये क्या बिल्लू, आज फिर इतनी कम लकड़ियां? भैया, वो कुल्हाड़ी की धार कम हो गई थी। गगन बोला, बिल्लू तू रोज कोई ना कोई बहाना बनाता है, भला इतने कम लकड़ियों से गुजारा कैसे चलेगा? बिल्लू बोला, कोई बात नहीं भैया, कल ज्यादा लकड़ियां काट लूंगा। इतना कहकर बिल्लू अंदर चला गया और खाना खाकर सो गया। अगली रोज वो अपनी आदत के मुताबिक दोपहर में ही उठा और हमेशा की तरह पेड़ के नीचे जाकर सो गया। ऐसा कई दिन तक चलता रहा। सच तो यह है कि गगन उसे समझा समझाकर तंग आ चुका था। गगन की खांसी भी अब बढ़ चुकी थी। अब वह रोज रात को बुरी तरह से खांसता रहता था। एक रोज बिल्लू दोपहर में जब उठा तो उसने देखा कि उसका बड़ा भाई गगन लेटा हुआ था। बिल्लू बोला, क्या भैया, आप मुझसे बोलते हो कि जल्दी नहीं उठते और आज आप खुद दोपहर तक लेटे हुए हो। आपने तो आज खाना तक नहीं बनाया, अब खाली पेट मैं काम पर कैसे जाऊंगा? गगन बोला, आज मुझे शरीर में बहुत ज्यादा कमजोरी महसूस हो रही थी, मैं चाहकर भी उठ नहीं पाया। तो एक काम कर, तो बाजार से कुछ खा पी लेना। बिल्लू उठकर बैठ गया। तभी गगन को जोर जोर से खांसी होने लगी और खांसी के साथ गगन के मुंह से खून भी आने लगा। बिल्लू बोला, खांसी के साथ आपके मुंह से तो खून आ रहा है। इतना कहकर बिल्लू ने गगन का हाथ पकड़ लिया। बिल्लू बोला, भैया आपको तो बहुत तेज बुखार भी है। गगन ने कहा, अरे कुछ नहीं बिल्लू, हल्का हल्का बुखार है और कभी कभी खांसी के साथ खून भी आ रहा है। बिल्लू बोला, नहीं भैया, आप चलिए मेरे साथ, मैं आपको अभी और इसी वक्त डॉक्टर के पास लेकर चलता हूं।
बिल्लू भले ही एक आलसी व्यक्ति था, लेकिन वह अपने बड़े भाई से अपने पिता की तरह प्यार करता था। बिल्लू जबरदस्ती गगन को डॉक्टर के पास ले जाता है। डॉक्टर ने गगन की पूरी शारीरिक जांच पड़ताल की और बेहद गंभीर नजरों से बिल्लू की ओर देखकर बोला, गगन की हालत सही नहीं है, उसके फेफड़े बहुत कमजोर हो चुके हैं, उसे इलाज की सख्त जरूरत है और इसके लिए हमें उसका ऑपरेशन करना पड़ेगा, तभी गगन को आराम मिलेगा और वो ठीक हो पाएगा। बिल्लू बोला, ऑपरेशन तो बहुत महंगा होगा डॉक्टर साहब। डॉक्टर बोला, तुमने सही कहा बिल्लू, तुम्हें पचास हजार का जल्द से जल्द इंतजाम करना है। पचास हजार रुपए का नाम सुनकर बिल्लू बुरी तरह से घबरा गया, लेकिन उसने डॉक्टरों को कुछ भी जाहिर होने नहीं दिया। बिल्लू बोला, ठीक है डॉक्टर साहब, एक हफ्ते के अंदर अंदर मैं पचास हजार का इंतजाम कर दूंगा। डॉक्टर बोला, ठीक है, तब तक दवाइयां देते रहना तुम उसे, खून आना बंद हो जाएगा और बुखार भी उतर जाएगा। उसके बाद बिल्लू गगन को घर ले आया। अब उसे अपने आलसीपन पर बहुत गुस्सा आ रहा था। वो किसी भी कीमत पर अपने पिता जैसे बड़े भाई को खोना नहीं चाहता था। अगले दिन बिल्लू सुबह सुबह उठकर मुखिया के पास चला गया। बिल्लू को देखकर मुखिया मूछों पर ताव देता हुआ मुस्कुराते हुए बोला, क्या बात है बिल्लू, आज सुबह सुबह मेरे घर का रास्ता कैसे भूल गया तू? आज तो तू सुबह छह बजे ही उठ गया। बिल्लू बोला, मुखिया जी, मेरे बड़े भाई की तबीयत बहुत खराब है। मुखिया बोला, तो इसका मतलब तुम मुझसे पैसे उधार मांगने आया है? बिल्लू बोला, मुखिया जी, आपने बिल्कुल सही कहा, मुझे पचास हजार रुपए की सख्त जरूरत है। उसके बदले आप मुझसे जो भी काम करवाओगे मैं मेहनत से करूंगा और जल्द से जल्द आपके पैसे कटवा दूंगा। मुखिया बोला, तेरा दिमाग तो ठीक है, तुझसे लकड़ियां तो ठीक से काटी नहीं जाती, मेहनत का काम क्या खाक करेगा, और वैसे भी ये तो एक दिन होना ही था। बेचारा गगन मेहनत कर करके तुझे पाल पोस कर बड़ा कर रहा था और खुद बीमार होकर घर पर बैठ गया। मुखिया ने बिल्लू को पैसे और काम देने से साफ इनकार कर दिया। थक हार कर बिल्लू सुखिया चाचा के पास पहुंचा। सुखिया के पास बहुत सी खेती थी। बिल्लू को देखकर सुखिया बोला, क्या बात है बिल्लू, आज तो बहुत जल्दी उठ गया, पूरे गांव में मिठाइयां बंटवा दूं क्या? बिल्लू बोला, सुखिया चाचा, मेरे भाई की तबीयत ठीक नहीं है, डॉक्टर ने ऑपरेशन बताया है, मुझे पचास हजार रुपयों की सख्त जरूरत है। आप मुझे पैसे दे दो और उसके बदले आप जितने साल मुझसे अपने खेतों में काम करवाना चाहते हो मैं करने को तैयार हूं।
सुखिया बोला, बिल्लू तुझे सुबह सुबह मैं ही मिला था। अरे तेरे आलसीपन के चर्चे सिर्फ इस गांव में नहीं बल्कि दूसरे गांव में भी मशहूर हैं। सब जानते हैं बिल्लू कि तू मुश्किल से दो चार लकड़ियां काट कर पूरे दिन सोता रहता है। अरे तू तो उठकर एक गिलास पानी भी नहीं पी सकता, खेतों में क्या खाक काम करेगा, चल भाग यहां से। बिल्लू रोता हुआ उदास मन से अपनी कुल्हाड़ी लेकर जंगल की ओर चला गया और एक पेड़ के पास जाकर लकड़ियां काटने लगा। बिल्लू ने तीन घंटे बगैर रुके लगातार लकड़ियां काटी और अपने आप से रोते हुए बोला, मैं क्या करूं, अगर मैं सारा दिन मेहनत से काम करता हूं तब भी पचास हजार रुपए नहीं जोड़ पाऊंगा। मैं अपने भाई का ऑपरेशन कैसे करवा पाऊंगा? काश मैं आलसी नहीं होता तो आज मुझे किसी के सामने हाथ फैलाने की जरूरत नहीं पड़ती। भैया सही कहते थे कि मेरा ये आलसीपन मुझे एक दिन बहुत बड़ी मुसीबत में फंसाएगा। तभी उसके कानों में उसी साधु की आवाज टकराई। साधु बोला, मैंने तुझसे कहा था ना कि मुसीबत तेरे सर पर मंडरा रही है, लेकिन तूने मेरी बातों को मजाक में उड़ा दिया। बिल्लू ने देखा कि उसके सामने वही साधु खड़ा था जो कुछ समय पहले उसे चेतावनी देकर गया था। बिल्लू बोला, आपने सही कहा था बाबा, मैं वाकई बहुत बड़ी मुसीबत में फंस गया हूं। मेरे भैया की तबीयत सही नहीं है, डॉक्टर ने पचास हजार रुपयों का इंतजाम करने को बोला है। मैंने हर गांव में हर किसी से मदद मांगी, मगर सबने मेरी मदद करने से साफ इनकार कर दिया। साधु बोला, इस दुनिया में कोई किसी की बेवजह मदद नहीं करता बिल्लू। उन्होंने तेरी मदद इस वजह से नहीं की क्योंकि तू एक आलसी व्यक्ति है। उनको डर है कि कहीं उनके पैसे फंस ना जाएं। अब तू अगर किसी के सामने मेहनत की बात करेगा तो लोग तो तेरा मजाक उड़ाएंगे ना। बिल्लू बोला, बिल्कुल सही कहा बाबा, लेकिन अब मैं क्या करूं? अब मैं अंदर से बदल गया हूं। मैं अपने भैया को बहुत चाहता हूं। उन्होंने मुझे कभी भी माँ और पिताजी की कमी महसूस नहीं होने दी। मैं कितना निकम्मा भाई हूं जो अपने भाई का इलाज तक नहीं करवा सकता। इतना कहकर रोते हुए बिल्लू फिर से लकड़ियां काटने लगा। साधु ने देखा कि बिल्लू अच्छी खासी लकड़ियां काट चुका था। साधु के होठों पर एक रहस्यमयी मुस्कुराहट आ गई। उसने अपना हाथ पीछे किया और उसके हाथ में कुल्हाड़ी आ गई।
साधु बोला, ये ले, इससे लकड़ियां काट। बिल्लू ने कहा, इससे क्या फर्क पड़ता है? साधु ने कहा, क्या फर्क पड़ता है, यह तुझे कुछ समय बाद समझ आएगा। बिल्लू ने वह कुल्हाड़ी उस साधु के हाथ से ले ली और साधु मुस्कुराते हुए वहां से चला गया। बिल्लू उस कुल्हाड़ी से लकड़ियां काटने लगा, मगर बिल्लू ने देखा कि उस कुल्हाड़ी के हल्के से प्रहार से ही लकड़ी को चीर के रख देने वाली वो कुल्हाड़ी थी। बिल्लू बोला, वाह, यह कुल्हाड़ी तो कमाल है। मेरे इतने धीरे से मारने पर भी लकड़ी के दो टुकड़े कर दिए। अब तो मैं जल्दी लकड़ियां काट कर बेच सकता हूं। बिल्लू को बहुत कम मेहनत करनी पड़ रही थी। देखते ही देखते उस दिन बिल्लू ने बहुत सी लकड़ियां काट दी और उन्हें बाजार में बेचकर आ गया। बिल्लू को उसी दिन पांच हजार की बोनी हुई। बिल्लू खुश होकर अपने आप से बोला, ऐसे तो मैं कुछ दिन में ही पचास हजार का इंतजाम कर लूंगा। अब कल से मैं और दुगना काम करूंगा ताकि मैं भैया का जल्द से जल्द ऑपरेशन कराकर उनका इलाज करा सकूं। अगले दिन बिल्लू सुबह पांच बजे ही जंगल पहुंच गया और सुबह सुबह ही सूखे हुए पेड़ काट कर लकड़ियां काटना शुरू कर दिया। बिल्लू बोला, बस भाई एक बार ठीक हो जाए, आराम तो तब भी कर लूंगा। बिल्लू शाम तक लकड़ियां काटता रहा और उन लकड़ियों को बेचकर आया। उस दिन लकड़ियों की बिक्री पंद्रह हजार की हुई। तीन चार दिनों के अंदर ही बिल्लू के पास पचास हजार रुपए आ गए। बिल्लू तुरंत अपने बड़े भाई को डॉक्टर के पास लेकर चला गया और पचास हजार डॉक्टर के हाथ पर रख दिए और बोला, ये लो डॉक्टर साहब, पूरे पचास हजार रुपए। अब जल्दी से जल्दी मेरे भैया का ऑपरेशन करके उन्हें सही कर दो। डॉक्टर बोला, यह तुमने बहुत अच्छा किया, अब तुम्हारे भैया अब तुम्हारे भैया बहुत जल्दी सही हो जाएंगे। डॉक्टर ने गगन का ऑपरेशन कर दिया और देखते ही देखते गगन कुछ ही दिनों में तंदुरुस्त हो गया और बिल्लू ने भी तब तक बहुत पैसे कमा लिए थे। गगन बोला, मेरे भाई की मेहनत और कमाई से आज मैं ठीक हुआ हूं, इससे ज्यादा खुशी मुझे कभी नहीं मिल सकती थी। धन्यवाद भाई। बिल्लू बोला, ये कैसे बात कर रहे हो भैया, यह तो मेरा सौभाग्य है कि मैं आपके काम आ सका और आपके साथ से यह संभव हुआ है। जो मुझ जैसा आलसी इंसान काम करने लगा। गगन बोला, मेरे भाई अब तुम मेहनती हो गए हो। शहर में एक अच्छी सी दुकान देखकर वहां अपना फर्नीचर का काम जमा ले।
बिल्लू बोला, जैसा आप कहो भैया। अब उसने शहर में एक फर्नीचर की दुकान खोल ली, लेकिन अभी भी वह रोज लकड़ियां काटने चला जाता था। एक रोज वह लकड़ियां काट रहा था कि तभी वह साधु वहां पर आ गया। उस साधु को देखकर बिल्लू उसके पैरों पर गिरकर बोला, यह उस कुल्हाड़ी का ही चमत्कार था साधु महाराज कि मेरे घर के हालात सही हो गए। मेरे भैया का ऑपरेशन हो गया और मैंने अब शहर में लकड़ी के फर्नीचर की दुकान भी कर ली है। साधु बोला, यह सब इस कुल्हाड़ी का ही कमाल नहीं है बिल्लू। इस कुल्हाड़ी की तो खासियत बस यह है कि यह बहुत कम समय में लकड़ी को चीर देती है। यह सब तो तुम्हारी मेहनत और लगन का कमाल है। आलसी आदमी के हाथ में तुम चाहे जितनी भी दौलत दे दो, वो उसे कुछ ही दिनों में लुटा देगा। अगर तुम पहले की तरह आलसी हो गए तो यकीन मानो यह कुल्हाड़ी भी तुम्हारे किसी काम की नहीं होगी। बिल्लू बोला, ये लो बाबा अपनी कुल्हाड़ी, अब मुझे इसकी कोई जरूरत नहीं। मैं समझ गया, मेहनत ही सफलता की कुंजी है। बिल्लू की बात पर साधु मुस्कुराते हुए वहां से चला गया। अब बिल्लू बहुत ज्यादा मेहनती है। आज बिल्लू अपनी मेहनत के दम पर एक सफल व्यापारी बन चुका है।
दोस्तों, आपको यह कथा कैसी लगी? अपने विचार और सुझाव कमेंट में जरूर दें। हमारी कथाओं को लाइक करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना न भूलें, हमारी कथाओं को शेयर जरूर करें जिससे लोगों को अच्छा ज्ञान प्राप्त हो। जय श्री राम भक्तों।